जय हिंद माय डियर व्यूअर्स. तो बिहार एसआई की वैकेंसी आ गई है। तो जो लोग Bihar police की जो तैयारी कर रहे हैं, एसआई की जो तैयारी कर रहे हैं, तो ये उनके लिए बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है। बिहार एसआई प्लस में एसआई ये Bihar police का जो vacancy आया है फ्रेंड्स, ये एसआई का आया है और sergeant का भी आया है। एसआई और sergeant का आया है। टोटल इसमें तेईस सौ तेरह vacancy टोटल निकाला गया है। तो आज आप इस video में पूरा बने रहें। ये video थोड़ा लंबा होने वाला है, आप video में कंप्लीट बने रहें, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मैं इस video में देने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि जो बिहार सरकार गृह विभाग आरक्षी के अंतर्गत वर्ष 2020 में पुलिस अवर निरीक्षक, पुलिस सब इंस्पेक्टर एवं प्रारक्षी अवर निरीक्षक परिचारी मीन्स sergeant के रिक्त पदों के लिए संयुक्त परीक्षा के आधार पर नियुक्ति हेतु सूचना। तो जो vacancy निकली है ये आपको सोलह आठ दो हज़ार बीस से आप अप्लाई कर सकते हो। ये सोलह आठ से अप्लाई होना शुरू होगा और इसकी जो लास्ट डेट दे रखी है ये दे रखी है चौबीस नौ दो हज़ार बीस। तो यहाँ पर ध्यान रखना है डियर कि जो vacancy है वो आज हो गया आपका फिफ्टीन ऑफ अगस्त, जो कि इंडिपेंडेंट डे के रूप में आप सेलिब्रेट करते हो तो आप जानते ही हो। तो ये इंडिपेंडेंट डे आज़ादी का एक तोहफा एक तरह से समझ लो, आप लोग के लिए एक आज़ादी का तोहफा आया है। तो सोलह आठ से ये vacancy आपका फिल होना शुरू होगा और ट्वेंटी फोर ऑफ नाइन को ये नाइन तक ये vacancy आप भर सकते हो। तो इसमें और आगे देखते हैं इसकी जो vacancy जो निकली है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पुलिस अवर निरीक्षक मतलब पुलिस सब इंस्पेक्टर, तो सब इंस्पेक्टर की जो निकली है वेतनमान लेवल से, और इसकी जो न्यूनतम वेतन है वो thirty five thousand four hundred से लेकर के one lakh twelve thousand four hundred इसका वेतन है। और इसमें nineteen hundred ninety eight vacancy total निकली है। फिर बात करते हैं sergeant की, तो sergeant की जो vacancy निकली है लेवल सिक्स की, इसका भी वेतनमान वही है जो कि एसआई का है, और इसमें जो vacancy है वो टू हंड्रेड फिफ्टीन है। तो इसमें और आगे देख लेते हैं कि ये जो उक्त पदों पर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर नियुक्ति हेतु विज्ञापन संख्या, विज्ञापन संख्या क्या है, zero three two thousand twenty यहाँ जारी किया गया है। तो ये जो भी vacancy आपको ऑनलाइन जो ये भरा जाएगा तो ये आपका ऑनलाइन होगा, और ऑनलाइन का डेट आपको पता है कि ये जो है वो एटीन ऑफ अगस्त से ऑनलाइन होना शुरू हो जाएगा।
इस vacancy का जो प्रोसेस होगा, इसमें आपको लिखित प्रतियोगिता परीक्षा लिया जाएगा, मतलब इसमें आपको रिटर्न देना है। तो जो रिटर्न आप दोगे, इसमें दो एग्जाम होगा, दो रिटर्न होने वाले हैं। तो लिखित परीक्षा के दो चरण में होगी, यथा प्रारंभिक एवं मुख्य परीक्षा। लिखित परीक्षा के सभी पत्र बहुविकल्पीय होंगे, मीन्स जितने भी रहेंगे वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सारे रहेंगे। प्रारंभिक परीक्षा में क्या होगा, प्रारंभिक परीक्षा आपको 200 अंक, टोटल 200 अंक का प्रश्न पत्र रहेगा और 200 अंक का प्रश्न पत्र टोटल जो संख्या होगी वो 100 होगी, मतलब question number of question 100 होंगे और ये 200 का रहने वाला है, मतलब प्रत्येक प्रश्न के लिए दो नंबर दिए जाएंगे और दो घंटे का आपको समय दिया गया है। और इस पत्र में समान ज्ञान एवं समसामयिकी मुद्दे, मीन्स समान ज्ञान से पूर्व प्रश्न आएंगे और करंट अफेयर से आएंगे तो संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें तीस परसेंट से कम वाले को फेल कर दिया जाएगा। मतलब यह है कि इस परीक्षा में पास होने के लिए आपको मिनिमम थर्टी परसेंट लाना है। मीन्स हंड्रेड क्वेश्चन में अगर आप थर्टी क्वेश्चन सही बनाकर आते हो तो इस परीक्षा को आप जो प्रारंभिक परीक्षा है उसको उसको आप क्वालिफाई कर जाओगे। और इसमें जो आपका प्रारंभिक परीक्षा होगा उसके बाद जो उसका रिजल्ट आने वाला है फ्रेंड, तो यहाँ पर आप देख लो डियर कि लिखा हुआ है साफ साफ कि जो भी एग्जाम होगा उसका ट्वेंटी मल्टीप्लाई मतलब ट्वेंटी गुना का क्या होगा ना दिया जाएगा रिजल्ट। क्लियर है? तो अब आगे देखते हैं। अब मुख्य परीक्षा, तो जो मुख्य परीक्षा होने वाली है, मुख्य परीक्षा में सम्मिलित वही होंगे जो प्रारंभिक परीक्षा में पास होंगे और मुख्य परीक्षा में भी दो पत्र होंगे। प्रथम पत्र 200 अंक का होगा जिसमें समान हिंदी होंगे, दो घंटे की ये होगी और इसमें भी 100 प्रश्न होंगे, प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का होगा। इसमें भी आपको मिनिमम 30 परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। अगर 30 परसेंट से कम अंक लाते हो तो आप आयोग घोषित कर दिए जाते हो, मतलब आपको फेल कर दिया जाएगा। समान हिंदी पत्र का प्राप्तांक मेधा निर्धारण में नहीं जोड़ा जाएगा, जो आपका मेरिट लिस्ट बनेगा उसमें ये न अंक जुड़ने वाले नहीं है। तृतीय पत्र जो हुआ, मतलब जो दूसरा पत्र होगा, द्वितीय पत्र, वो समान अध्ययन का होगा जिसमें समान विज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित, मानसिक योग्यता की जांच से संबंधित होंगे। और जो तीसरा जो आपका सॉरी दूसरा जो पत, पत्र होगा वो भी 200 अंक का, 200 नंबर का होगा, इसमें भी टोटल 100 क्वेश्चन होंगे और इसकी जो अवधि है वो भी दो घंटे रहने वाली है। दोनों चरणों के परीक्षा के प्रत्येक गलत के लिए आपको 0.2 परसेंट अंक काट लिया जाएगा, मतलब इसमें निगेटिव मार्किंग होगी।
उत्तर पत्रिका दो पंक्तियों में होगी, जिसमें एक पंक्ति एक जिसकी एक प्रति आयोग के पास सुरक्षित रखी जाएगी। मुख्य लिखित परीक्षा के आधार पर रिक्तियाँ छह गुनी अभ्यर्थियों का चयन करेगी। तो जो पहले आपने जो स्टार्टिंग में जो दोगे परीक्षा, उसका बीस गुना आएगा रिजल्ट। बीस गुना रिजल्ट आने के बाद इस बीस गुना में जो मुख्य परीक्षा देंगे उसके भी सिर्फ छः गुना रिजल्ट दिए जाएंगे। तो जो भी छः गुना जो रिजल्ट आएगा उन्हें चुना जाएगा मेधा सूची के अनुसार शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए। जो पीटी होती, सॉरी, जो दौड़ होती है, उसमें लंबी कूद होती है, हाई जंप होती है, लॉन्ग जंप होती है, तो ये जो शारीरिक दक्षता है उसके लिए चयनित कर लिया जाएगा। तो अब आगे आती है मेरिट लिस्ट की। तो जो मेरिट लिस्ट बनेगा उसमें अगर टाई हो जाता है, टाई करने का मतलब जो जो व्यक्ति का नंबर, दो बंदे ने एग्जाम दिया, अगर इन दोनों का नंबर सेम होगा तो उस कंडीशन में फ्रेंड्स जो क्या किया जाएगा, तो यहाँ पर देखो मेधा सूची में उसके स्थान का निर्धारण जो होगा उनके जन्म तिथि के अनुसार के आधार पर किया जाएगा। जिनकी एज ज़्यादा होगी उनका सिलेक्शन किया जाएगा। समान अंक प्राप्त करने वाले समान जन्म तिथि वाले अगर दो से दो या दो से अधिक व्यक्ति हैं जिनका डेट ऑफ बर्थ भी सेम है, नंबर भी सेम है, तो उस कंडीशन में उनका जो मेरिट लिस्ट बनने वाला है वो उनके शैक्षणिक योग्यता के आधार पर किया जाएगा। जिनका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन होगा उनका रिजल्ट आएगा। अगर हाईएस्ट क्वालिफिकेशन मीन्स अगर क्वालिफिकेशन में भी फ्रेंड्स अगर सेम रहता है तो उस कंडीशन में फिर अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर से उनका रिजल्ट दिया जाएगा। तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर बोले तो जो अगर हम जैसे निकालते हैं रीजनिंग में हम लोग पढ़े थे कि ए सी डी कुछ इस तरह से जो पढ़े थे, जो एक वर्ड दिया रहता था और उसको हम बढ़ते क्रम में सजाते थे, तो उसके अकॉर्डिंग जो है ना वो लास्ट में आपका रिजल्ट दिया जाएगा। अंतिम मेधा सूची के लिए जो न्यूनतम अंक होने चाहिए वो न्यूनतम अंक आप यहाँ देख सकते हो। अगर आप अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या महिला वर्ग में हो तो आपको बत्तीस परसेंट मिनिमम अंक होना चाहिए। अगर अत्यंत पिछड़ा वर्ग में हो तो चौंतीस परसेंट अंक होना चाहिए। पिछड़ा वर्ग के लिए छत्तीस दशमलव पाँच परसेंट अंक और समान वर्ग के लिए चालीस परसेंट अंक होना अनिवार्य है।
योग्यता की, जो उसकी जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो क्या रहने वाली है। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो एक आठ दो हज़ार बीस तक उसका रिजल्ट हो क्लियर होना चाहिए। मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की, मतलब ये है कि वो ग्रेजुएट होना चाहिए और जो ग्रेजुएशन है वो कम से कम एक आठ दो हज़ार बीस तक कंप्लीट होना चाहिए। अगर उसका इसके बाद का ग्रेजुएशन है तो वो फॉर्म भरने के लिए लेवल नहीं होगा। अगर इसके पहले का या इतना है तब वो फॉर्म भर सकता है। तो अब देखते हैं उम्र की, कि उम्र की जो क्राइटेरिया है ना वो क्या रहने वाली है। तो आप यहाँ पर देख रहे हो एक जनवरी 2020 तक की उसकी एज क्या होनी चाहिए। अगर वो जनरल है तो जनरल है तो मिनिमम ट्वेंटी और मैक्सिमम है जो थर्टी सेवन होगा। इसके अलावा जो आरक्षण मिलते हैं ओबीसी को, तो ओबीसी को आरक्षण मिलेगा, मगर जनरल में किसी भी तरह की आरक्षण की सुविधा नहीं होती है। अगर थर्टी सिक्स से ज़्यादा, थर्टी सेवन से ज़्यादा एज है तो वो फॉर्म नहीं भर पाएगा। पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्गों के लिए न्यूनतम उम्र जो होगी वो बीस साल होगी और अधिकतम चालीस होगी। इसमें भी उन्हें आरक्षण भी दिया जाएगा जो तीन साल मिलता है। उसके बाद अनारक्षित कोटि, समान कोटि, पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के महिलाओं के लिए बीस और मैक्सिमम उम्र चालीस साल होना चाहिए। उसके बाद देखते हैं फिर जो अनुसूचित जाति या जनजाति के जो महिलाएँ होंगी उनकी जो न्यूनतम उम्र होगी बीस और मैक्सिमम फोर्टी टू वर्ष तक की एज होगी। तो ये हो गई उनकी एज का, इतना एज का क्राइटेरिया होना चाहिए। अब आगे देखते हैं हाइट में देख लेते हैं कि जो हाइट होनी चाहिए, अगर वो अनारक्षित मतलब अगर जो जनरल में आता है तो उसकी जो हाइट है पुरुषों के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। अगर अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूचित जाति जनजाति की पुरुष अगर है तो 160 होनी चाहिए और सभी वर्ग के महिलाओं के लिए 155 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए और जो मिनिमम वजन है वो 48 केजी होना चाहिए महिलाओं के लिए। जो सीना, जो छाती की जो माप होती है सीने की, वो सिर्फ पुरुषों के लिए, जनरल वर्ग के लिए जो होगा बिना फुलाए 81 और फुलाने पर 86। फुलाने के बाद सीना कम से कम पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंड करना चाहिए। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति पुरुषों के लिए बिना फुलाए 79 और फुलाकर 84 होना चाहिए। मतलब बिना फुलाए और फुलाने में कम से कम पाँच सेंटीमीटर का डिफरेंस होना चाहिए। अगर उससे ज़्यादा होता है तो बेटर, अगर उससे कम होता है तो फिर वो मेडिकल के लिए फिट नहीं माना जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा में जो दौड़ होगी वो पुरुषों के लिए दौड़ होने वाली है एक माइल दौड़ना है, एक माइल 1.2 किलोमीटर दौड़ उसकी होगी और छः मिनट तीस सेकंड में दौड़ना है। अगर इसके अंदर उसने दौड़ कंप्लीट कर लिया तो वो पास, अगर दौड़ कंप्लीट नहीं कर पाएगा तो वो फेल माना जाएगा। और इसमें भी अगर उसने छः मिनट से पहले अगर दौड़ कंप्लीट कर लिया तो उसे कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी दिए जाएंगे। अब महिलाओं के लिए देख लेते हैं ऊंची कूद, तो पुरुषों के लिए जो होगी वो चार फीट और महिलाओं के लिए तीन फीट। लंबी कूद पुरुषों के लिए बारह फीट, महिलाओं के लिए नौ फीट। गोला फेंकने का पुरुष के लिए सोलह पाउंड का सोलह मीटर सोलह फीट फेंकना है, महिलाओं के लिए बारह पाउंड का दस फीट तक फेंकना है। तो ये थी फ्रेंड्स आज की जो ये जो एसआई का जो vacancy निकला था हमारा, ये एसआई के बारे में पूरा जानकारी था। आ, आशा करता हूँ आपको video अच्छा लगा होगा। अगर इससे रिलेटेड आज आपकी कोई इंक्वायरी है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट ज़रूर करें और इसका पीडीएफ आपको हमारे video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा फ्रेंड्स, तो आप उसको वहाँ से डाउनलोड कर लेना और आगे देख लेना। इसके अलावा और भी जो है इसमें वो आपको दिया हुआ है, तो आप इसको देख लेना। जो आपको इम्पोर्टेंट था, जो आपके फॉर्म भरने के लिए जो ज़रूरी आवश्यक जानकारियाँ थी वो हमने आपको दे दिया। बाकी आप इसे डाउनलोड कर लोगे और एक बार देख लोगे। और ये सारा जो फॉर्म भरने का प्रक्रिया है वो मेंशन है। और यहाँ पर हमने आपको बता दिया कि जो एक ये जो आपका दिया गया है, जो sergeant के लिए जो vacancy है उसके लिए दिया गया है, तो ये उतनी सीटें हैं उसकी। तो आप इसे कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, से डाउनलोड कर लीजिएगा। और ये जो फॉर्म है तो फॉर्म का डेट याद रखिएगा, जो कि जो फॉर्म आपका है वो अठारह तारीख से भराना शुरू हो जाएगा। आप कोशिश करना पहले भरने की, क्योंकि जब आप ज़्यादा लेट करोगे तो फिर क्या होगा कि सर्वर थोड़ा सा स्लो हो जाता है और फॉर्म भरने में दिक्कत भी होती है। अगर किसी भी तरह की समस्या हो तो आप हमें कमेंट ज़रूर करो, आपका कमेंट हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो फिर मिलते हैं अगले video में फ्रेंड्स, तब तक के लिए जय हिंद।